Hello students, welcome to my YouTube channel. आखिर जीजीयू का जो ई वैट एग्ज़ाम इस साल होने वाला है, जो आपको घर से बैठकर देना है, वो कैसा होगा एग्ज़ाम? क्या आप इसे मोबाइल में भी दे सकते हैं? तो यहाँ आप देखेंगे, सीयू में पहली बार ई प्रवेश परीक्षा, सिर व आंख घुमाने पर भी होंगे बाहर। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तकनीक का होगा इस्तेमाल, तेईस को होगा ई वैट। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर सौ सवाल दो घंटे का समय। छात्रों को परीक्षा के दिन कुल सौ मल्टीपल चॉइस सवाल पूछे जाएंगे। दो घंटे के भीतर इनका जवाब देना होगा। परीक्षा पूर्ण ऑनलाइन भरे गए आवेदन की जांच होगी। छात्रों द्वारा जमा किए गए डॉक्यूमेंट्स स्कैन के माध्यम से स्वीकार किए जाएंगे। जे डबल ई व नीट आवेदन की प्रक्रिया की तरह इसमें भी पूरा करना होगा। आवेदन से पहले दिशा निर्देश का पूरा पढ़ना ज़रूरी है। थोड़ी सी गलती महंगी पड़ सकती है। यह आप देख सकते हैं, छात्र कंप्यूटर, लैपटॉप, टैबलेट या मोबाइल के माध्यम से परीक्षा दे सकते हैं। मोबाइल के बजाय कंप्यूटर या लैपटॉप ज़्यादा सुरक्षित होगा। परीक्षा के दौरान घर के किसी ऐसे कमरे को चुनाव करना को सुरक्षित हो जो कि सुरक्षित हो, अर्थात दो घंटे तक कोई भीतर ना आए, दीवार पर कोई तस्वीर ना हो। परीक्षा के बीच स्क्रीन के सामने सिर या आंख घुमाने पर अलर्ट मिलेगा। दस से अधिक अलर्ट होने पर परीक्षा से तत्काल वंचित किया जा सकता है। बिजली बंद या तकनीकी दिक्कत आने पर छात्रों को अतिरिक्त समय भी मिलेगा। तो यहाँ देख सकते हैं छत्तीसगढ़ में इसकी शुरुआत हो चुकी है। विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से दावा किया गया है कि इस माध्यम से प्रवेश की शुरुआत छत्तीसगढ़ में पहली बार किया जा रहा है। सरल शब्दों में कहें तो एआई का अर्थ एक मशीन में सोचने, समझने और निर्णय लेने की क्षमता का विकास है। विकसित देशों के साथ भारत के कुछ राज्यों में इस तकनीकी के सफलतापूर्वक उपयोग किया जा रहा है। एक प्रकार का ये ऐसा नहीं है कि इस पर निगरानी नहीं होगी। या आप देख सकते हैं अधिकारी ऑनलाइन भी आपको नज़र रखेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं अगर कुछ स्टूडेंट्स में डाउट होगा कि हम ऑनलाइन घर में बैठ के देंगे तो हम बुक्स खोल सकते हैं, तो आप ऐसा नहीं कर सकते। आप किसी में भी टेस्ट दें, मोबाइल में दें, लैपटॉप में दें, या आप इंटरनेट कैफ़े में जाके एग्ज़ाम दें, किसी में भी आप दें, आपको ये बात ध्यान रखना है कि अगर आपने ज़रा भी अपना आइज़ या आपने अपना सर घुमाया तो वो अलर्ट जारी होगा और दस, दस बार ऐसा करने से आप उसके आगे अगर ग्यारहवें बार करते हैं तो आप एग्ज़ाम से डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे और आप इस साल का जीजीयू का ई वैट एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। और एक बात, इसमें आपको कैमरे वगैरह भी ऑन करने को कहा जाएगा। आपको अपना माइक्रोफोन, ईयरफोन्स जो आपके होते हैं वो सब भी आपको लगाने होंगे, हेडफोन्स वगैरह, और आपको साथ में अपना कैमरा ऑन करना होगा। और आपको जो भी आपका कैमरा ऑन होगा वहाँ पर जो जीजीयू में जहाँ पर सिस्टम होगा वहाँ से आपको टीचर्स देख भी रहे होंगे। तो ऑनलाइन अगर घर में ये एग्ज़ाम हो रहा है तो आप ये बिल्कुल मत सोचिए कि आप चीटिंग कर सकते हैं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये नए तकनीकी, नए उपयोग एआई बेस्ड ऑनलाइन टेस्ट होगा जिसमें भी चीटिंग करना, अगर आप एक ऑफलाइन में एग्ज़ाम दे रहे हैं तो ये उससे भी ज़्यादा अलर्ट है, मतलब आपके लिए इसमें और ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत है, क्योंकि एक मशीन ह्यूमन से ज़्यादा पावरफुल होती है और वो आपको ज़्यादा अच्छे से जज कर सकती है एज़ कंपेयर टू एक ह्यूमन बीइंग। तो ये बहुत ही अच्छा उपयोग है जिसे कर जीजीयू छत्तीसगढ़ में पहली बार ऐसा उपयोग से टेस्ट होने जा रहा है और ऐसा आगे भी बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ अब करने का सोच सकती है ये टेस्ट होने के बाद। तो उम्मीद करते हैं इस साल जो भी आप लोगों ने फॉर्म भरना शुरू किया है, जो आठ तारीख से शुरू हो चुका है, उसे भरिए और इस ई वेट के बारे में जानिए कि एग्ज़ाम कैसा होगा, क्योंकि ये एग्ज़ाम कैसा होगा ये आप लोगों के लिए भी नया है, तो इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल आपको जानना ज़रूरी है। उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जो बताया समझाया आपको समझ, अगर आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसे वीडियोस के लिए। Thank you so much for watching this video.